नमस्कार, मैं हूं Neeta Rawal. अभी पिछले ही हफ्ते मैंने Karvachauth की veerokudi की katha वाला वीडियो अपलोड किया था और तब मैंने आप सबसे प्रॉमिस किया था कि बहुत जल्द ही मैं वीरों, ये अपना Karvachauth के व्रत की विस्तृत जानकारी सुबह सरगी से लेकर रात को Chaand को अर्घ देने तक क्या-क्या करना होता है वो सारी जानकारी का एक वीडियो बना के आपके लिए अपलोड करूंगी। तो आज मैं उसी वीडियो को लेकर आपके सामने उपस्थित हुई हूँ। तो व्रत की शुरुआत होती है सरगी से, तो हम सरगी से ही शुरू करते हैं। सरगी जो है ये व्रत से एक दिन पहले ससुराल पक्ष से आती है, ये नियम है। सासू माँ या ससुराल पक्ष में कोई भी बड़ा, जैसे ननद, जेठानी, ससुर जी, कोई भी आपको सरगी दे सकते हैं। किसी कारण अगर ऐसा संभव ना हो तो सरगी आप खुद भी अपने लिए इंतजाम कर सकते हैं और खरीद के अपने लिए खा सकते हैं अगले दिन। तो जिस दिन Karvachauth का व्रत होता है उस दिन सरगी तारों की छांव में खाई जाती है। तारों की छांव में मतलब कि जैसे बाहर आसमान में तब तक तारे निकले हुए होने चाहिए। तड़के जल्दी उठ जाना होता है और सुबह चार से पाँच के बीच जो है सरगी तकरीबन हम लोग खा लिया करते हैं, तब तक तारे आसमान में होते हैं। उसके बाद आपने ना जल ग्रहण करना है ना भोजन ग्रहण करना है। तो सरगी जल जो सब भी खाना है आप तारों के निकले निकले तक खा लें। फिर जो है इसमें यह होता है कि कुछ लोग नहा के खाते हैं, नहा धो के खाते हैं और कुछ लोग ऐसे ही हाथ मुंह धो के भी खा लेते हैं। इसमें ऐसा कोई कड़ा नियम नहीं है। सरगी में कुछ वस्तुएं होती हैं जो बहुत सगन माना जाता है, तो इसलिए कोशिश करनी चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा वो चीज़ें अगर आप इकट्ठी कर सकें तो खा लीजिए। उनमें होता है फेनिया। कई जगहों पे फेनिया उपलब्ध नहीं होती तो आप उनकी जगह सेवियों की खीर भी बना के खा सकते हैं। सेवियां विदेशों में भी उपलब्ध हो जाती हैं। अगर आप भारतवर्ष से बाहर कहीं रहते हैं तो वर्मिसली के नाम से आपको सेवियां कहीं भी मिल जाती हैं, उनकी खीर बना के खा लीजिए। फिर नारियल की गरी, कोई भी मौसम का फल जो आपको पसंद हो, मिठाई मुंह मीठा करने के लिए, और उसके बाद कुछ भी ऐसा जिससे आपका अच्छे से पेट भर जाए, जैसे पराठा, रोटी सब्जी, सैंडविच, जो भी आपको सूट करे और जो आपकी इच्छा हो वो आप खा सकते हैं। बस इतना ध्यान रहे कि भोजन जो भी आप खा रहे हैं वो सात्विक होना चाहिए। उसके बाद जो एक इसमें आपको मैं एक टिप दे देती हूँ, थोड़े से अगर अनार के दाने खा लीजिए, अपना सब सरगी खाने के बाद थोड़े से अनार के दाने लास्ट में खा लीजिए तो उससे जल्दी प्यास नहीं लगती। किसी ने मुझे एक टोटका भी बताया था कि जैसे पानी पिया लास्ट में तो उसमें थोड़ा सा जल ग्लास में छोड़ दीजिए और जल देवता को नमस्कार करके कह दीजिए कि आज Chaand निकलने से पहले मुझे प्यास ना लगे और मैं आपको उसके बाद ही ग्रहण करूंगी। तो यकीन मानिए मेरे लिए काम करता था, तो आप भी ट्राई कर सकते हैं।
तो ये तो हुई सरगी की बात। सरगी के बाद आप अपनी दिनचर्या जो भी करते हैं उस वो उसे कंटिन्यू कर सकते हैं, जारी रख सकते हैं और सो भी सकते हैं अगर आप चाहें तो। फिर इसके बाद आता है आती है कथा की बारी। कथा जो है तकरी अक्सर जो है चार से पाँच बजे शाम को की जाती है। बाकी अगर कोई मुहूर्त वगैरह आपके पंडित जी ने बताया है तो आपके उस आप उसके अनुसार कर लीजिए। ये कथा अधिकतर सामूहिक रूप से की जाती है, तो सभी सौभाग्यवती स्त्रियां इकट्ठे होके करती हैं। और कथा में मैंने आपको थालियां किस तरह से बटाई जाती हैं वो मैंने आपको बताया ही था। कथा की कैसे कैसे तैयारी करनी है अब फिर से मैं आपको एक बार विस्तार से बता देती हूँ। तो कथा में हमें एक तो चाहिए वीरोकुड़ी। आप किसी गुड़िया को भी वीरोकुड़ी बना सकते हैं और अगर आपके पास कोई गुड़िया ना उपलब्ध हो, जैसे कि मेरे पास भी उपलब्ध नहीं है, तो मैंने ये बाहर गार्डन की मिट्टी से, बगीचे की मिट्टी से ये एक छोटी सी गुड़िया का पुतला बना लिया है। अगर मिट्टी भी उपलब्ध ना हो तो आप आटा सख्त गूंद के उससे भी वीरोकुड़ी बना सकते हैं। अब वीरोकुड़ी का श्रृंगार के लिए हमें सुरमा या काजल चाहिए होता है, तो मैंने ये काजल पेंसिल ले ली है। फिर इसके लिए सिंदूर इसको लगाना होता है वीरोकुड़ी को, तो उसके लिए सिंदूर वाला ये मैंने ये ले लिया है इस तरह का, या फिर आप इस तरह से जो है नॉर्मल सिंदूर ले सकते हैं और इसको एक सिक्के की मदद से, कोई भी एक रुपये दो रुपये के सिक्के की मदद से उसको ऐसे टच करें तो सिंदूर उसमें लग जाएगा और उसके बाद ऐसे वीरोकुड़ी को सिंदूर लगा लें। और फिर जो ये सुरमा है या काजल है ये इसकी आंखों में ऐसे डाल दें। और उसके बाद एक ये वस्त्र पहनाना होता है, लाल चुनरी, अगर वो नहीं है तो ऐसे ही मौली का छोटा सा टुकड़ा मैंने काट लिया है और इसी को हम इसकी चुनरी के रूप में इसको ऐसे पहना देंगे। तो ये तो हो गया आपकी वीरोकुड़ी का श्रृंगार। इसे आपने थाली में सजा के रख लेना है इस तरह से। और वीरोकुड़ी के ऊपर आप जो बया लेकर आए हैं, जिससे जो थालियां आपने घुमानी है वो बये की थालियां होती हैं, उसके बारे में भी अभी बये के बारे में भी मैं आपको बताती हूँ। तो जो बया होता है उसके साथ ही आप कुछ फल, फ्रूट, मिठाई, पैसे वगैरह लेकर आएंगे जो कि आपने वीरोकुड़ी को चढ़ावा चढ़ाना होता है। और ये जो चढ़ावा है ये पंडिताइन ले जाती है। तो वीरोकुड़ी को मैंने ये चढ़ावा फल फल फ्रूट्स का चढ़ा दिया है जो भी मेरे पास उपलब्ध थे। तो और ये कुछ पैसे भी मैंने चढ़ा दिए हैं। तो मैं आपको दिखा देती हूँ कि ये थाली अब हमें वीरोकुड़ी वाली किस तरह से दिखेगी। और जब सामूहिक रूप में करते हैं तो सभी स्त्रियां मिलके जो है इस तरह से वीरोकुड़ी को चढ़ावा चढ़ा लें, सिंदूर और काजल भी उसको लगा लें। तो ये आपकी वीरोकुड़ी की जो है पूजा हो गई। फिर इसको रख दें एक तरफ।
फिर आपने जो है अपनी बये की थाली ले लेनी है। बया क्या होता है, ये जैसे आपकी सासू माँ ने आपको सरगी दी या जिस भी बड़े ने आपको सरगी दी, उसी को आपने बया लौटाना होता है बये के रूप में। ये इस तरह से जो भी आप चीज़ देना चाहें, जैसे सूखे मेवे, मट्ठियाँ कई लोग देते हैं, फीकी और मीठी मट्ठियाँ, सूखे मेवे, फिर अपना मिठाई चाहे तो, या कोई साड़ी, कपड़े, जो आपकी श्रद्धा हो, कैश भी दे सकते हैं। कोई भी आपकी जो श्रद्धा हो वो बया इस तरह से रख के उसको ढक लिया जाता है, उसको वो किसी को दिखाई नहीं देना चाहिए कि अंदर क्या है, और उसको एक थाली में रख लेते हैं। फिर एक जो है दीपक जला लेते हैं और लोटे में जल ले लेते हैं। लोटा भी अगेन किसी भी मेटल का हो सकता है, ये मैंने आपको पहले वाले अपने वीडियो में बता दिया था। मिट्टी का भी हो सकता है, करवा जो आजकल करवे के नाम से बिकता है। और इसमें आप बस थोड़ी सी जो है चीनी मिला लें, कुछ दाने चीनी के मिला लें, और लोटे के ऊपर ही हम ये दिया रख देते हैं। वैसे कई लोग जो है दिया भी बया की थाली में रख के फिर थालियां घुमाते हैं, वो देखने में बहुत खूबसूरत लगता है, पर थोड़ा सा रिस्की है क्योंकि सबने चुन्नियाँ साड़ियाँ से सिर का पल्ला किया होता है तो आग लगने का डर होता है। तो इसलिए आजकल हम रेकमेंड करते हैं कि दिए को आप जो है जल वाले लोटे के ऊपर टिका के रख दें, और जब थालियां घूमकर आपके पास ये बये की थाली, जब हम वो गाना गाते हैं वीरो कुड़िए करवड़ा सर्व सुहागन करवड़ा वाला, फिर वो थालियां जब घुमा के वापस आपके पास आती है, उसको इससे टच करके चूम के माथे से लगा के अपने सामने रख लिया जाता है। अगर समूह में नहीं है आप, सामूहिक रूप से मैंने आपको बताया कि की जाती है पूजा, लेकिन अगर आप किसी कारणवश अकेली हैं तो कैसे करेंगे वो भी बता देती हूँ। तो अपने सामने जो है एक चौंकी या पटा ले लें, उस पर एक लाल रंग का कपड़ा बिछा लें, उस पर अपने इष्ट देव जो भी आप जिनको भी मानते हैं उनको विराजमान कर दें, चाहे देवी माता को विराजमान कर दें, और उन्हें आप अपना दूसरा साथी बना लें। और जिस वक्त वो गीत चलता है तो एक बार आप चौंकी पर रख दें अपना बया की थाली और एक बार उठा लें, एक बार रख दें, एक बार उठा लें। तो इस तरह से आपका जो है बया का भी, थाली फिराने का भी काम हो गया। यदि आपका अभी अभी विवाह हुआ है और पहला Karvachauth है तो पहले Karvachauth में थाली नहीं फिराते, आपको सिर्फ साइड में बैठ के कथा सुननी होती है। अब हम आते हैं बया कैसे मनसना है। तो इसके लिए हम जो है ये दीपक को एक तरफ रख देंगे, ये इसका हमें लोटे का जल चाहिए, और जो आपके पास आपकी थाली अब तक, जैसे लास्ट बार जो आपने गीत गाया उसके बाद जब पांचवी या सातवीं बार जितनी भी बार आपने किया वो थाली वापस आ गई, चूम ली, रख ली। उसके बाद थाली को ऐसे नीचे रखे रहने देना है और जो लोटा था उसका जल जो है उसको लेना है आपने दाएं हाथ की हथेली पर, और एक मंत्र बोलना है, वो ये ऐसे बोलते हैं उसको, वारवते् वारवते् वार वीरवार, जैसे इस बार बृहस्पतिवार को है तो या वार वीरवार वा, वार बृहस्पतिवार बृहस्पतिवार या जिस साल जो भी वार को Karvachauth हो उस वार का नाम लेके वारवते् वारवते् वार वीरवार सुहाग रानी दा सुहाग भाग दुध नाल धीयाँ पुत्रां नाल रिजक नाल जैसा राज वैसा भाग। ये बोल के जल को तीन दफा घड़ी की दिशा में ऐसे थाली के आसपास फिरा के गिरा देते हैं। वो मैं आपको अब एक बार दिखा देती हूँ। थोड़ा मुझे कैमरा सेट करना पड़ेगा। ठीक है, अब आपको थाली दिख रही है ये बये की। तो इस तरह से मैंने जल ले लिया और जो मैंने आपको मंत्र बताया वैसे ये एक दो तीन बार मिलके ऐसे सभी स्त्रियां मिलके इस तरह से इधर जल छोड़ देना है। सभी स्त्रियां मिलके ये इस तरह से बया मनस लें, तो ये आपका बया भी मनसा गया। अब ये आपकी जो कथा है इसका काम पूरा हो गया। यदि किसी भी कारणवश आपसे भूखे प्यासे नहीं रहा जाता तो आप किसी बड़े से आज्ञा लेके और खुल खुल कहते हैं उसको, खुल लेना, तो खुल ले सकते हैं। और इसके बाद पानी कोशिश करके ना पिएं, लेकिन दूध, चाय, कॉफ़ी, जूस कुछ भी ले सकते हैं एक दफ़ा कथा सुनने के बाद, चंद्र निकलने तक। बस एक बार कुछ भी आप ले लें, जल ना लें, क्योंकि हम बोलते हैं ना चंद चढ़े थे पानी पीना, इसलिए पानी नहीं पीना चाहिए। तो ये हमारा बया मनसा गया। अब आती है बारी व्रत खोलने की। तो रात को जब चांद निकल आता है तब उसके बाद व्रत खोला जाता है। तो उसके लिए हमें क्या क्या सामग्री चाहिए वो मैं आपको दिखा देती हूँ। उसके लिए एक थाली में आपने आ, ले लेना है रोली, मैं दिखा के आपको सब रखती हूँ, ठीक है। तो उसके लिए आपने लेनी है ये रोली, एक मिनट, रोली, चावल, मिठाई मुंह मीठा करने के लिए, और एक छोटे ग्लास में पानी, जल, जिससे आप व्रत खोलेंगी। जल पीकर पति जल पिलाता है तो आप व्रत खोलती हैं। इसके अलावा हमें और भी एक इंटरेस्टिंग सी चीज चाहिए। जो व्रत खोलते हैं उसमें पैर के नीचे एक खलबट्टा पहले हुआ करता था या हमाम दस्ता, उसका जो डंडा होता था वो रख के हम व्रत खोला करते थे। लेकिन आजकल वो वैसी चीजें ज्यादातर घरों में उपलब्ध नहीं है, तो ये इस तरह से ये छोटी सी सबके घर में होती है मसाला कूटने वाली।
तो ये स्टील की, पत्थर की या किसी भी चीज़ की, पीतल की हर घर में होनी होती ही है। तो इसका ये डंडा ले लीजिए, ठीक है, ये डंडा ले लीजिए। एक लोटे में, जिस लोटे में जल से हमने वो आ, आ, सारी पूजा करी थी और आ, वो वो किया था अपना बया वगैरह मनसा था, वही वाला जल ले लीजिए साथ में चंद्र को अर्घ देने के लिए। इसके अलावा हमें चाहिए है एक जाली। जाली भी जो छन्नी, छन्नी एक्चुअली जो छन्नी होती है, जैसी रिम वाली ट्रेडिशनल आटा छानने वाली छन्नी होती है, वो भी मुझे यहाँ उपलब्ध नहीं हो पाई। तो अब मैं वीडियो बना ही इस पर्पज से रही हूँ कि कहीं भी विदेश में आप कहीं पे भी हो तो आप आपका व्रत पूरा संपूर्ण तौर तरीके से हो जाए, तो आप कोई भी तरह की जाली वाली छन्नी ले सकते हैं। मेरे पास ये उपलब्ध थी तो मैंने ये ही ले ली। बस ये ध्यान रहे कि जाली जो है प्लास्टिक की नहीं होनी चाहिए, नहीं तो दिए की आँच से जल जाएगी। अब इसके सामने जो दिया हमने पूजा में रखा था वो वैसे इस वक्त तक शाम को चांद निकलने तक बुझ चुका होता है, उसी दिए में लेकिन फिर से तेल डालकर बत्ती डालकर उसे दोबारा जला के उसी से चांद को देखा जाता है। तो इस तरह से इसको दिए को ऐसे रख के इस तरह से छन्नी में से चांद को, जिस भी दिशा में चांद निकला है चांद को देखते हैं। चांद को देखने के तुरंत बाद जो है इसी छन्नी से आप अपने पतिदेव के चांद से प्यारे मुखड़े को देखते हैं। फिर उसके बाद इसको साइड पे रख देते हैं, छन्नी को और दिए को। उसके बाद वैसे कुछ लोग जो है दिए को ऐसे उल्टी दिशा में सिर के पीछे से ऐसे जो है वो ऐसे फेंक देते हैं और मुड़ के फिर नहीं देखते उसकी तरफ। तो वो रिवाज है, करते हैं कोई, कोई नहीं करते हैं, कोई पेड़ के नीचे भी दिए को रख देते हैं, जैसे आपको उचित लगे आप कर सकते हैं। उसके बाद जो चांद को अर्घ देना है, अब उसके लिए क्या करना है कि ये जो डंडा मैंने अभी आपको दिखाया, ये पैर के नीचे रखना होता है, दाएं पैर के पंजे के नीचे ये रखना होता है। मैं कोशिश करती हूँ आपको दिखाने की। और अर्घ देते वक्त तीन बार बोलते हैं, सिर धड़ी पैर कड़ी, अर्घ देन सुहागन चढ़ी। यदि आपके पास डंडा नहीं है तो आप बोल सकते हैं सिर धड़ी पैर कड़ी, अर्घ देन सुहागन खड़ी, क्योंकि चढ़ी मतलब डंडे के ऊपर चढ़ी, फिर चढ़ के क्योंकि अर्घ दिया जाता है तो उसका वो मतलब है। तो ये देखिए, मैं आपको कोशिश करती हूँ दिखाने की कि सीधे पैर के नीचे ये डंडा कैसे रखना है। ये देखिए, इसको डंडे को इस तरह से नीचे जमीन पे जहाँ चांद निकला है, चांद की दिशा में ही इसको जो है ये ये जमीन पे रखने के बाद ये मैं, मुझे आशा है आपको दिख रहा होगा, इस तरह से पंजे के नीचे जो है इसको रख लेते हैं। और फिर क्या करते हैं कि लोटे से हाथ में जल लेते हैं ऐसे, और Chaand की दिशा में ऐसे बोलते हुए सिर धड़ी पैर कड़ी, सुहागन अर्घ देन खड़ी, सुहागन अर्घ देन चढ़ी या खड़ी, जो भी दोनों में से कुछ भी बोल सकते हैं। इस तरह से तीन बार अर्घ दे के और आपका व्रत कंप्लीट हो जाता है। पति देव के हाथ से जल पी लेते हैं, मिठाई खा लेते हैं और उसके बाद व्रत आपका संपूर्ण हुआ। सदा सौभाग्यवती बनी रहें आप, अखंड सौभाग्यवती बने। और इसके बाद खाना क्या है, तो अक्सर जो है सात्विक भोजन ही होता है, लेकिन साबुत मूंग, साबुत उड़द की या फिर काले चने के, हर एक का अलग अलग रिवाज है। साबुत कोई कोई सी भी दाल बना के उसके साथ भोजन कर लिया जाता है। तो ये हो गई पूरी कथा विस्तार के साथ, कथा के बारे में पूरी जानकारी, आई मीन व्रत के बारे में पूरी जानकारी। कोई त्रुटियां हो गई हो या कुछ जानकारी रह गई हो तो हाथ जोड़ के आप सबसे क्षमा चाहती हूँ, लेकिन फिर भी आप कमेंट्स में मुझसे लिखकर कुछ भी पूछ सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करती हूँ हर कमेंट का ज़रूर जवाब देने का और सही जानकारी देने के लिए। तो आज के लिए फिर बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.